Good evening to all of you. आज हम लोग करेंगे Time Speed Distance में जो रिलेटिव स्पीड्स वाले क्वेश्चन हम लोग कर रहे थे लास्ट क्लास में, जिसमें हमने बड़े बेसिक बेसिक क्वेश्चन देखे थे। आज हम लोग उसका एक एडवांस लेवल करेंगे, मतलब थोड़ा सा क्वेश्चन का लेवल पहले से क्या होगा, ज़्यादा होगा। तो क्वेश्चन के साथ हम लोग स्टार्ट करते हैं। लास्ट की सारी चीज़ें आपको पता होगी कि जब भी हम रिलेटिव स्पीड की बात करते हैं, अगर दोनों ट्रेन का डायरेक्शन क्या है, अपोजिट है, तो स्पीड क्या होगा, ऐड होगा, और डायरेक्शन क्या है, सेम है, तो स्पीड क्या होगा, माइनस होगा। आज की क्लास का जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो क्या कह रहा है, देखिए, two train are moving in same direction. ठीक है, दो ट्रेन है, दोनों का डायरेक्शन क्या है, सेम है, at 60 kilometre per hour and 40 kilometre per hour. यानी इसकी जो स्पीड है वो क्या है, 40 किलोमीटर पर आवर, इसकी जो स्पीड है वो क्या है, 60 किलोमीटर पर आवर। ठीक है, the faster train crosses a man sitting in second train in 18 second. अब देखिए, कोई मैन इस ट्रेन में बैठा हुआ है, इस तरह के क्वेश्चन आते हैं और हम अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं। ठीक है, कि कोई पर्टिकुलर मैन इस ट्रेन में बैठा हुआ है, तो जो ये फास्टर ट्रेन है वो इस मैन को क्रॉस कर रही है कितने टाइम में, 18 सेकेंड में, 18 सेकेंड में। क्लियर, 18 सेकेंड्स में ये क्रॉस कर रही है। कह रहा है कि हमें इस ट्रेन की लेंथ चाहिए। अब देखिए यहाँ पे सबसे पहले जो मन में कंफ्यूजन आता है कि हम इस ट्रेन की तो लेंथ दी गई नहीं। अब आप ध्यान से समझिए, तो ये जो ट्रेन है वो कहीं ना कहीं इस मैन को क्रॉस कर रही है, न कि इस ट्रेन को। क्लियर, तो यहाँ पे क्या होगा, जिस स्पीड से ये ट्रेन मूव करेगी उसी स्पीड से क्या करेगा, पर्सन मूव करेगा। लेकिन यहाँ पे ट्रेन क्रॉस किसको कर रही है, पर्सन को। तो जो डिस्टेंस होगा, जैसे यहाँ पे हम लिखें स्पीड इक्वल टू, तो आपको पता है स्पीड इक्वल टू क्या हो जाना है, डिस्टेंस ओवर टाइम। क्लियर, अब यहाँ पे देखिए कि जो स्पीड है रिलेटिव स्पीड, तो इस ट्रेन की स्पीड कितनी है, 60 किलोमीटर पर आवर, और इस ट्रेन की स्पीड कितनी है, 40 किलोमीटर पर आवर। तो यहाँ पे जो स्पीड कंसीडर होगी वो किसकी कंसीडर होगी, पर्सन की। तो दोनों का डायरेक्शन क्या है, सेम है। तो जो रिलेटिव स्पीड बनेगा वो क्या बनेगा, 60 माइनस 40 kilometre per hour. Clear, distance का मतलब इस ट्रेन की लेंथ जो हमसे पूछी जा रही है, और टाइम का मतलब क्या दिया हुआ है, 18 सेकेंड। अब ये जो स्पीड है वो किसमें है, किलोमीटर पर आवर में, तो इसको हम क्या कर लेंगे, 5 बाई एटीन। यहां से जब हम सॉल्व करेंगे तो आप देखिए इस 18 से ये 18 क्या हो जाएगा, कैंसल। 60 माइनस 40 कितना बना, 20, 20 इंटू 5 यानी 100 मीटर्स जो होगी वो क्या होगी, लेंथ ऑफ Faster train. तो एक छोटी सी बात आपको यहाँ पे समझनी होगी कि कभी भी कोई भी ट्रेन किसी पर्सन को जो किसी जिस ट्रेन में बैठा है Cross करती है, तो जिस ट्रेन में वो बैठा हुआ है इसकी लेंथ से हमें कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि ये ट्रेन इस पर्सन को Cross कर रही है, न कि पूरे के पूरे ट्रेन को। क्लियर? तो नोट करें इसको, फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जो सेकंड क्वेश्चन है वो क्या दिया हुआ है, a car is 120 metres behind the bus, यानी यहाँ पे कोई बस है, ठीक है, जो कार है वो इससे क्या है 120 मीटर पीछे है। क्लियर? 120 मीटर्स कहाँ है, पीछे है कार, ठीक है। कह रहा है कितने टाइम में it will be 760 metre ahead, यानी ये जो कार जो है वो बस से क्या हो 760 मीटर आगे हो जाए, यानी कार को हमें यहाँ पहुंचाना है। तो टोटल अगर हम डिस्टेंस की बात करें तो कार को जो कवर करना वो पहले कितना है 120 मीटर्स बिहाइंड, और आगे कितना जाना है 760 मीटर्स, यानी जो टोटल डिस्टेंस बनेगा वो क्या बनेगा 760 प्लस 120। क्लियर? अब करा if their speed are 48 kilometre and 30 kilometre per hour, यानी जो बस की स्पीड है वो क्या है आपकी 30 किलोमीटर पर आवर, और जो कार की स्पीड है वो क्या है 48 किलोमीटर पर आवर। यहाँ पे कार जो है वो बस को क्या कर रही है, ओवरटेक कर रही है। तो जब कार बस को ओवरटेक करेगी तो दोनों का डायरेक्शन क्या है, सेम, सेम है। जब दोनों का डायरेक्शन सेम है तो आपको पता है स्पीड क्या होगा, माइनस, यानी 48 माइनस 30। ये जो वैल्यू है वो किसमें है, किलोमीटर पर आवर में। सामने जो टाइम है वो हमें ऑप्शन में किसमें दिया हुआ है, सेकंड्स में, तो इसको हम क्या करेंगे इंटू फाइव बाई एटीन। यहां से देखिए 48 माइनस थर्टीन यानी बनेगा five by eighteen into eighteen equal to zero, six और टू क्या बन गया आपका एट, और ये सेवन और एट। यहां पे हमें क्या चाहिए, टाइम, ठीक है, 18 से 18 कैंसल। जब हम टाइम की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे तो यहां से हमें टाइम क्या मिलेगा, 880 ओवर 5, यानी ये बन गया आपका फाइव वन जा फाइव, थ्री एट फाइव सेवन जा thirty five, three zero one seventy six seconds में जो कार होगी वो बस को क्या कर लेगी, ओवर टेक कर लेगी। तो ये आपका एक सिंपल सा क्वेश्चन था, ठीक है, नोट करें इसको आप लोग। क्वेश्चन है वो क्या दिया हुआ है, two trains are moving on two parallel tracks in opposite direction, यानी एक ट्रेन इधर को जा रही है और दूसरी ट्रेन इधर को जा रही है, ठीक है। A person sitting in the train moving with a speed of 80 kilometre per hour, यानी कोई पर्सन है वो इस ट्रेन में बैठा हुआ है, इसकी स्पीड कितनी है 80 किलोमीटर पर आवर। क्लियर।
ठीक है? Passes the second train in 18 second, यानी इस ट्रेन को वो पास कर रहा है 18 सेकेंड में। अब देखिए कि पर्सन इस ट्रेन में बैठा हुआ है तो मैं बोलूं कि ये पर्सन इस ट्रेन को पास करे या ट्रेन इस पर्सन को पास करे, दोनों बातों का मतलब क्या है? सेम है, क्योंकि पर्सन कहां पे बैठा हुआ है? इस ट्रेन में, तो पर्सन इस ट्रेन को Cross करे या ट्रेन इस पर्सन को Cross करे, यानी इस ट्रेन की जिसमें ये पर्सन बैठा हुआ है इसकी हमें लेंथ से कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि जिस स्पीड से ट्रेन जाएगी उस स्पीड से पर्सन भी मूव करेगा, तो ट्रेन की स्पीड किसकी बन जाएगी? पर्सन की स्पीड। लेकिन ये Cross किसको कर रहा है? इस ट्रेन को, यानी कहीं ना कहीं लेंथ जो कंसीडर होगा वो सेकेंड वाली ट्रेन की कंसीडर होगा। जब भी ऐसा क्वेश्चन है तो आपको एक बात समझनी होती है कि जिस ट्रेन में पर्सन बैठा होता है उस ट्रेन की लेंथ से हमें कोई लेना देना नहीं है। अगर हम बात करें यहाँ पे स्पीड इक्वल टू, तो क्या बनेगा आपका? Distance over time. एक ट्रेन की स्पीड अपने पास कितनी है? 80 किलोमीटर पर आवर। दूसरे ट्रेन की स्पीड हमसे पूछी जा रही है, तो 80 प्लस हमने मान लिया x। आपको मैंने लास्ट क्लास में बताया था कि अगर ये किलोमीटर पर आवर है तो ये वैल्यू ऑटोमेटिक किसमें हो जाएगी? किलोमीटर पर आवर में। आप बाहर इसको चेंज करें न करें, बट ये हमेशा किसमें होगा? किलोमीटर पर आवर में, इंटू फाइव बाई एटीन। अब डिस्टेंस अपने पास कितना दिया हुआ है? सेकेंड ट्रेन की जो लेंथ है वो कितना है? वन थाउजेंड मीटर्स। यहाँ पे आ गया आपका वन थाउजेंड मीटर्स। ओवर टाइम कितना लग रहा है इसको Cross करने में? 18 सेकेंड्स। आप देखिए 18 से 18 cancel, 80 plus x equal to, ये 5 इधर आएगा तो 1000 को क्या करेगा? डिवाइड, यानी 200। यहां से x की वैल्यू 200 माइनस 180 यानी 120 किलोमीटर पर आवर। क्लियर? तो ये आज की क्लास का थर्ड क्वेश्चन था, नोट करें इसको। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो क्या दिया हुआ? Train running at 25 kilometre per hour. कोई ट्रेन है वो किस स्पीड से रन कर रही है आपकी? 25 किलोमीटर पर आवर। ठीक, 18 second to pass a platform, यानी किसी प्लेटफॉर्म को पास करने में, ये प्लेटफॉर्म है इसको पास करने में कितना टाइम लग रहा है इसको? 18 seconds. Next it take 12 second to pass a man, और अगर ये किसी मैन को Cross कर रही है, ठीक है, ट्रेन की स्पीड कितनी है? 25 किलोमीटर पर आवर, ये मैन को Cross कर रही है तो कितना टाइम लग रहा है? 12 सेकेंड। ठीक है, कह रहा है कि मैन जो है उसकी स्पीड क्या है? 5 kilometre per hour in same direction, यानी मैन की जो स्पीड है वो क्या आपकी 5 किलोमीटर पर आवर। ठीक है, find the length of the train and that of the platform, यानी यहां पे हमें जो लेंथ पता करनी है वो किसकी पता करनी है? ट्रेन की और प्लेटफॉर्म की। क्लियर? तो आप देखिए सबसे पहले अगर हम इसको सॉल्व करें तो यहां पे जो ट्रेन है वो किसको Cross कर रही है? पर्सन को। दोनों का डायरेक्शन क्या है? सेम है, तो सबसे पहले स्पीड क्या हो जाएगा? माइनस, यानी 25 माइनस 5 किलोमीटर पर आवर। ये हम पर्सन के साथ सॉल्व कर रहे हैं। ठीक है, Equal to distance, distance का मतलब लेंथ ऑफ ट्रेन, क्योंकि पर्सन की कोई लेंथ होती नहीं है, ओवर 12 सेकेंड, यानी ये क्या हो जाएगा इंटू फाइव बाई एटीन। अगर इसको हम सॉल्व करेंगे तो ये क्या बन जाएगा 20 into five by eighteen into twelve, ये क्या बन गया अपना लेंथ ऑफ ट्रेन। क्लियर। अब यहां से सॉल्व करेंगे सिक्स थ्री जा सिक्स टू जा, यानी ये बन गया आपका ट्रेन की जो लेंथ आएगी ये टू फाइव जा टेन टू जा ट्वेंटी, यानी two hundred by three metres. अगर यहाँ पे प्लेटफॉर्म की लेंथ पूछी जा रही है तो अब देखिए ट्रेन किसको Cross कर रही है, प्लेटफॉर्म को। तो जब प्लेटफॉर्म को Cross करेगी तो यहाँ पे जो लेंथ होगा वो क्या होगा, ट्रेन प्लस प्लेटफॉर्म। तो यहाँ पे जब हम सॉल्व करेंगे तो ट्रेन की स्पीड अपने पास क्या है, 25 किलोमीटर पर आवर। तो 25 इंटू फाइव बाई एटीन, यहाँ पे प्लेटफॉर्म प्लस ट्रेन ओवर आपका क्या आ जाएगा 18, 18 सेकेंड दिया हुआ, 18 से 18 कैंसल, ये बन जाएगा आपका 125 equal to platform plus train. तो जो प्लेटफॉर्म की लेंथ होगी वो 125 माइनस टू हंड्रेड बाई थ्री, क्योंकि ट्रेन की लेंथ कितनी है 200 बाई थ्री मीटर्स। इसको सॉल्व करेंगे तो ये बनेगा आपका 375 माइनस टू हंड्रेड बाई थ्री, यानी 175 बाई थ्री। ये बनेगी फाइनली थ्री फाइव जा फिफ्टीन, 58.33 मीटर्स जो होगी वो आपकी क्या होगी प्लेटफॉर्म की लेंथ, और जो ट्रेन की लेंथ होगी वो क्या होगी 200 बाई थ्री मीटर्स। क्वेश्चन आपका सेम है, बस फर्क क्या पड़ा है कि यहां पे हमें एक जगह से वैल्यू निकाल के दूसरी जगह क्या करनी है, पुट करनी है। क्लियर। तो मैंने लास्ट क्लास में बताया था कि इस टाइप के क्वेश्चन हम लोग करेंगे जहां पे एक जगह से वैल्यू निकाल के हम दूसरी जगह क्या करेंगे, पुट करेंगे। बाकी सारा कॉन्सेप्ट आपका वही पुराना वाला होगा कि पर्सन को Cross कर रही है तो उसके अकॉर्डिंग, और यहाँ पे प्लेटफॉर्म को Cross करिए। क्लियर। इसको नोट करें, फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है वो क्या दिया हुआ है, a train 100 metre in length passes a milestone. देखिए माइलस्टोन का मतलब क्या होता है, जो रास्ते में पहले स्टोन लगे होते हैं, तब तो आपके बोर्ड लगते हैं, पहले नीचे रोड के साइड में आपने देखा होगा कि एक स्टोन लगे होते हैं। तो कह रहा है कि कोई ट्रेन है वो किसी माइल स्टोन का ऐसे रोड के किनारे आपके लगे रहते हैं, ठीक है, उसको ये Cross कर रही है कितनी देर में, 10 सेकेंड में, यानी कहीं ना कहीं ट्रेन अपनी लेंथ को Cross कर रही है कितनी देर में, 10 सेकेंड में। ट्रेन की लेंथ कितनी है, 100 मीटर, और इसको जो Cross करने में टाइम लग रहा है वो क्या लग रहा है आपका 10 सेकेंड्स। तो कहीं ना कहीं हम स्पीड निकाल सकते हैं, speed equal to distance upon time, यानी ट्रेन की जो स्पीड होगी वो क्या हो जाएगी 10 मीटर पर सेकेंड। यहां पे हम बात करें स्पीड ऑफ ट्रेन, तो देखिए speed of train, speed equal to distance upon time. तो ट्रेन जब किसी माइलस्टोन को Cross करेगी इसका मतलब वो कहीं ना कहीं अपनी लेंथ को Cross करेगी। तो लेंथ कितनी है 100 मीटर, ओवर टाइम कितना लग रहा है 10 सेकेंड, यानी 10 मीटर पर सेकेंड क्या हो गई ट्रेन की स्पीड हो गई। आगे क्या कह रहा है, And to another train of the same length travelling in the opposite direction. यानी अब ये आगे जाके किसी दूसरी ट्रेन को Cross कर रही है, दोनों का डायरेक्शन क्या है, अपोजिट है। तो यहाँ पे अगर हम स्पीड की बात करेंगे तो क्या होगा, डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो यहाँ पे जो स्पीड बनेगी वो अपने पहले ट्रेन की स्पीड साथ में दूसरे ट्रेन की स्पीड, ये किसमें, मीटर पर सेकेंड। आगे क्या दिया हुआ क्वेश्चन में आपका, कितने टाइम में, 8 सेकंड में, यानी टाइम की वैल्यू क्या हो गई, 8 सेकंड। जो इस ट्रेन की लेंथ है वही लेंथ दूसरे ट्रेन की है, यानी इसकी लेंथ कितनी थी, 100 मीटर, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, 100 प्लस 100, यानी क्या आ गया 200 बाई 8, यानी क्या आ गया 25। क्लियर। अब देखिए 10 प्लस एक्स की वैल्यू 25, तो x की वैल्यू अपने पास क्या आ जाएगी, 15 मीटर पर सेकेंड। हमें किसमें चाहिए, किलोमीटर पर आवर में, तो 18 बाई 5, यानी फाइनली क्या आ जाएगा, 54 किलोमीटर पर आवर। तो ये भी क्वेश्चन कुछ पिछले क्वेश्चन की ही तरह था कि एक जगह से हमने स्पीड निकाली, बाकी दूसरे क्वेश्चन में पुट कर दिया। कॉन्सेप्ट जो है आपका वही पुराना है जो हम लोग यूज कर रहे हैं। जब माइलस्टोन को Cross करेगी तो अपनी लेंथ को, जब दूसरी ट्रेन को Cross करेगी तो दोनों की लेंथ ऐड हो गई, क्योंकि डिस्टेंस हमेशा ऐड होता है, डायरेक्शन अपोजिट है तो स्पीड क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा। यहां से एक्स की वैल्यू क्या आ गई, 54 किलोमीटर पर आवर। यही हमसे क्वेश्चन में पूछा गया है। क्लियर। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए क्या करा, train crosses a man with a speed of 72 kilometre per hour in 15 second. यानी कोई ट्रेन है वो किसको Cross कर रही है, किसी मैन को, ठीक है। ट्रेन की जो स्पीड अपने पास है वो क्या है, 72 किलोमीटर पर आवर, ठीक है, इन 10 सेकेंड। कितने टाइम में, 10 सेकेंड्स में। आगे क्या कह रहा है, ठीक है, इन 15 सेकेंड्स, टाइम जो दिया हुआ वो क्या दिया हुआ आपका, 15 सेकेंड्स में। तो सबसे पहले ट्रेन जब मैन को Cross कर रही है तो यहाँ पे जब स्पीड इक्वल टू क्या बनेगा आपका, डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो ट्रेन की स्पीड क्या है, 72 into five by eighteen. Distance का मतलब क्या हो गया आपका, length of the train over time. Time यहाँ पे कितना दिया हुआ है, 15 सेकेंड। यहाँ से आपको पता है 4 4 5 या 20, 20 इंटू 15, यानी वैल्यू अपने पास कितनी आ गई, 300 मीटर्स। ये क्या हो गई, लेंथ ऑफ द ट्रेन। अब आगे क्वेश्चन में क्या कह रहा है आपसे, find in how much time it will cross another train. ये किसी और दूसरी ट्रेन को Cross कर रही है, ठीक है, which is 50% more long than it. जो दूसरी ट्रेन है वो इससे क्या है, 50% ज्यादा बड़ी है, यानी ठीक है 50%। The other train is standing on platform, यानी अब ये किसी दूसरी ट्रेन को Cross कर रही है, जो ट्रेन क्या है प्लेटफॉर्म पे खड़ी है, यानी हमें इसके डायरेक्शन स्पीड से कोई लेना देना नहीं है। तो इस ट्रेन की लेंथ कितनी है, 300 मीटर, और इस ट्रेन की जो लेंथ है वो क्या है, इससे 50% ज्यादा, यानी कितना हो गया 450 मीटर्स। हमसे क्या पूछा गया है? टाइम। तो आप सबसे पहले स्पीड, तो स्पीड क्या हो जाएगा 72 into five by eighteen, distance का मतलब 300 प्लस 450 ओवर टाइम हमको निकालना है। यानी यहां से अगर हम टाइम की बात करें तो ये क्या बन जाएगा आपका 300 प्लस 450 यानी 750 ओवर फोर फाइव या ट्वेंटी, यानी फाइनली क्या आएगा 37.5 सेकंड। क्लियर? ये तो आपका था इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का प्रॉपर बेसिक मेथड। अब यहाँ पे अगर आप थोड़ा सा ध्यान से सोचें इस क्वेश्चन को तो क्वेश्चन में कोई दम नहीं और आप इसका आंसर डायरेक्ट कर सकते हैं। देखिए कैसे, जब ट्रेन पर्सन को Cross कर रही है तो कहीं ना कहीं वो अपनी लेंथ को Cross कर रही है। बात समझ में, यानी ट्रेन को खुद की लेंथ Cross करने में जो टाइम लग रहा है वो कितना लग रहा है, 15 सेकंड। बात समझ में आ रही है क्यों? क्योंकि यहां पे हम इसलिए इस चीज को कर पा रहे हैं क्योंकि यहां पे क्या आपकी ट्रेन की स्पीड गिवन है और वो स्पीड क्या है, कांस्टेंट है, क्योंकि सेकंड केस में जो दूसरी ट्रेन है वो क्या है, प्लेटफॉर्म पे खड़ी है। यानी अपनी लेंथ को Cross करने में इसको कितना लग रहा है, 15 सेकेंड। सेकेंड राउंड में ट्रेन क्या कर रही है, अपनी लेंथ और साथ में अपने से 50% ज्यादा। बात समझ में आ रही है, को Cross करिए, पूछा जा रहा है कितना टाइम। आप देखिए क्या है, अपनी लेंथ को Cross करने में 15 सेकेंड, यहां पे अपनी लेंथ प्लस उससे 50% ज्यादा, यानी अगर मुझे अपनी लेंथ को Cross करने में 15 सेकेंड लग रहा है तो उसका 50% Cross करने में कितना लगेगा, 7.5 सेकेंड। तो यहां पे जो ट्रेन है, जैसे यहां पे मैं बोलूं कि अगर 100% है तो यहां पे कितना टाइम लग रहा है, 15 सेकेंड। तो यहां पे क्या होगा, 100% प्लस 150%। तो देखिए 100% की वैल्यू कितना हो गया, 15 सेकेंड, यहाँ पे 15 प्लस 7.5 यानी डायरेक्ट टाइम क्या बन गया, 37.5 सेकेंड्स। तो आपको सॉल्व करने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। I hope आपको ये बात समझ में आई होगी कि जब वो अपनी लेंथ को Cross कर रही है 15 सेकंड में, तो अगली बार में क्या करना, अपनी लेंथ प्लस सामने वाली ट्रेन की लेंथ, तो सामने वाली ट्रेन की जो लेंथ है वो इससे 50% ज्यादा, अगर इसके बराबर होती तो 15 सेकंड, तो 15 15 30 प्लस 50% यानी इसका आधा यानी 7.5, यानी फाइनली टाइम क्या बन जाता है, 37.5 सेकंड। क्लियर? अब इसके बाद हम लोग देखते हैं आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन। जो आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन है वो भी पिछले क्वेश्चन की तरह है, तो पहले हम लोग इसका बेसिक देखते हैं फिर हम लोग डायरेक्ट देखेंगे। क्या करा, और ट्रेन क्रॉसेस अ टनल, यानी एक ट्रेन है और ये किसको Cross कर रही है, किसी टनल को, ठीक है। हाफ ऑफ इट्स लेंथ, यानी जो टनल की लेंथ है वो ट्रेन की लेंथ की क्या है, हाफ है। जैसे अगर ट्रेन की लेंथ को मैं 2x मानूं तो टनल की लेंथ क्या है, x, with the speed of 72 kilometre per hour in 1 minute. तो अब देखिए यहां पे अगर हम बात करेंगे तो 72 kilometre per hour into five by eighteen कर दिए, total distance 2x plus x over time हमें कितना दिया हुआ है, इन वन मिनट वन मिनट का मतलब क्या हो गया अपने पास? सिक्सटी सेकेंड्स। अगर हम इसको सॉल्व करेंगे, बात समझ में आ रही है कि ट्रेन यहाँ पे किसको Cross कर रही है? टनल को। टनल की जो लेंथ है वो ट्रेन की क्या है? हाफ है। तो यहाँ से अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो क्या बन जाएगा? फोर फाइव या twenty into sixty equal to two x plus x क्या बन गया आपके पास? थ्री एक्स। ट्वेल्व हंड्रेड की वैल्यू थ्री एक्स, तो एक्स की वैल्यू फोर हंड्रेड, यानी टनल की जो लेंथ आएगी वो क्या आएगी? फोर हंड्रेड। ट्रेन की जो लेंथ आएगी वो क्या आएगी? एट हंड्रेड। क्लियर? आगे क्या कह रहा है? Then find in how much time it will cross another train of double length, यानी अब जिसको Cross कर रही है वो क्या है? दूसरी ट्रेन है जिसकी लेंथ क्या है? डबल है। यानी यहां पे हो गई अपनी पहली ट्रेन और सामने दूसरी ट्रेन फिर खड़ी है, इसकी जो लेंथ है वो इसकी क्या है? डबल है, यानी इसकी लेंथ अपने पास कितनी आई है? 800 मीटर। तो इसकी जो लेंथ आएगी वो आपकी क्या आ जाएगी? 1600 मीटर्स। क्लियर? अब करा इसको Cross करना है तो Speed कितनी है अपने पास? 72 into five by eighteen. Total distance कितना हो गया आपका? 2400 ओवर टाइम। क्लियर? तो यहां से देखिए ये फोर फोर फाइव या twenty equal to twenty four hundred over time. यहां से टाइम की वैल्यू जो आएगी वो क्या आएगी? 2400 ओवर 20 यानी 120 सेकेंड्स। आई होप आपको ये बात समझ में आई होगी, इसमें कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्लियर? अब अगर हम इस क्वेश्चन को डायरेक्ट देखना चाहें तो आप देखिए क्या हो रहा है, कितना सिंपल क्वेश्चन है कि पहले केस में ट्रेन अपनी लेंथ और साथ में किसकी? टनल की। अगर इसकी लेंथ दो यूनिट है तो टनल की लेंथ क्या होगी? वन यूनिट, यानी टोटल डिस्टेंस कितना कवर करना है? थ्री यूनिट। इसमें कितना टाइम लग रहा है इसको? सिक्सटी सेकेंड्स। अगली बार में जो ट्रेन है वो क्या कर रही है? अपनी लेंथ यानी टू यूनिट और साथ में दूसरी ट्रेन की लेंथ जो इसकी डबल है यानी कितना? फोर यूनिट, तो टोटल डिस्टेंस कितना हो गया? सिक्स यूनिट। आप देखिए वर्बली इसका आंसर आ रहा है, तीन यूनिट जाने में साठ सेकेंड, तो छह यूनिट जाने में कितना हो जाएगा? एक सौ बीस सेकेंड्स। आई होप आपको ये बात समझ में आई होगी। क्लियर? तो ये आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन था। अभी हम लोग ट्रेन में तीन चार एक्सरसाइज और करेंगे जिससे आपके जितने भी टाइप्स के क्वेश्चन है वो सारे हम लोग कवर करने की कोशिश करेंगे। Okay, thank you.